उत्तर प्रदेश में जो नया धर्मांतरन कानून बना हैं उसके दुरुपियों के आरो पढ़ते जा रहे हैं ताजा मावला मुरादाबाद का है जहां एक शक्स को गिरिफतार किया गया है जबकि उसकी पत्नी का कहना है कि उनकी शाधी कुछ महीने पहले हो चुकी है पती-पती शाधी रजिस्टर के लिए कोड कर वे थे है रानी की बात यह है कि थाने के भीतर बजंक्दल के कारेकरता उनकी पत्नी से धक्का मुक्की करते रहे और पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की क्योंकि उनको कोई शिकायत नहीं मिले। उसने अपनी शादी को रजिस्टिट कराने की कोशिश की। वजह उसके पती मुस्लिम है और वो एक हिंदू है जिसने इसलाम कबूल कर लिया है। कुछी घंटे बाद पुलिस ने यूपी के नए धर्मांतरन विरोधी कानून के तहट उसके शोहर और उनके भाई को गिरफतार कर लिया। इस कानून के तहट धर्मांतरन के लिए दो महीने पहले ही इजाज़त लेनी होगी। ये सब इस बात के बावजूद हुआ कि महीला बता रही है कि कई महीने पहले उसने अपनी मर्जी से इसलाम कबूल किया है और शादी की है। पुलिस का कहना है कि उन्हें गिरफतारी करनी पड़ी क्योंकि लड़की की मान ने शिकायत लिखाई थी। ये जो आप पूछना चारे है कार्ट थाने से संबंदित मामला है। ये कनवर्जन से रिलेटिट था जिसमें जो लड़की हैं। कि मदर ने एक तहरीर थाने पे दिया था कि उनका धर्म परिवर्तन कराया गया है दो लोगों के द्वारा। और जो दो लोग थे वो मौके पर आये भी थे साथ में उनको ले करके आये थे। हमने जो परताल की उसमें कई सारे कानून सामने आये। सबसे बड़ी बात ये थी कि महिला की शादी और धर्म परिवर्तन जुलाए में हुआ था। यानि यूपी के धर्म परिवर्तन के खिलाफ आये कानून से चार महीने पहले। शोहर के परिवार ने निका नामे की अनुदित कौपियां दिखाई। लड़के के पडोसी भी उसकी बात को सही बता रहे है। एक हफते पहले ले जाया गया। जबकि जब उन्होंने उनसे बात की तो उन्होंने कहा कि उनकी बेटी दो हफते से पहले से गई हुई है। परिवार का दावा है कि उन्होंने दमपती को खोच निकाला जबकि बजरंग दल का बयान कुछ और है। बजरंग दल के लोग कहते हैं कि उन्होंने इन दोनों को तब पकड़ा जब वो अपनी शादी की रजिस्ट्रेशन कराने गए थे। दरसल परिवार भी मानता है कि बजरंग दल की लोगों ने ही उन्हें सतर्क किया। लेकिन बजरंग दल वाले इस सवाल से बचते नजर आए कि उन्होंने कैसे इन दोनों को खोज निकाला। लड़की से धका मुकी करते शक्स से हमने पूछा कि क्या पुलिस ने उनके खिलाफ भी कोई कारवाई की तो उसने कहा नहीं। तो यानि कि इस मामले में आपके ऊपर कोई कारवाई नहीं है। तो अभी एक वीडियो भी निकला था जिसमें आप लोग लड़की से बात करें थाने के अंदर आपका चेहरा दिख रहा है आपका भी दिख रहा है और आप भी हाज जी आप भी दिख रहे उसमें। तो इसके ऊपर पुलीस ने आप से कोई करवाई कि लड़की को आलमोस आप जोर जबर्दस्री से सवाल कर रहे हैं उनसे। आपकी वीडियो में आपका आप खुद लड़की से पूछताच कर रहे हैं। आप लड़की दियम का पर्मिशन पत्र दिखाओ तुम्हें पता है नियम क्या है आप जैसे लोगों के लिए नियम बनाना पड़ा है और यह सब कर रहे हो इसके ऊपर आप किसी बालिक लड़की को पकड़के ऑलमोस हरास करके क्वेस्टिन्स पूछ रहे हो एक थाने के अ पुलिस कहती है कि बजरंग दल के खिलाफ कोई शिकायत नहीं मिली इसलिए कोई कारवाई नहीं होई